अगर आप एक मॉन्स्टर फिश लवर हो एंड आपको फ्यूचर में पॉन्ड बनाना है, तब आपको ये वीडियो एंड तक देखना होगा भाई। अभी ठंड बहुत है, aquarium हीट करना बहुत सिंपल है, heater डाल दो काम ख़त्म। बट इतना बड़ा बड़ा पॉन्ड को हीट कैसे करोगे, दैट्स चैलेंजिंग। तो ये वीडियो आप पूरा एंड तक देखिए, कोई भी पॉइंट मिस मत कीजिए। Okay so first of all बहुत लोग ये सोचते हैं कि पॉन्ड पे heater ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही रह लेगा, बट ऐसा नहीं होता है गाइस। बहुत जगह का क्लाइमेट, स्पेशली इंडिया पे हर जगह टेम्परेचर ठीक नहीं है, कहीं ज़्यादा ठंडा है, कहीं थोड़ा कम ठंडा है। तो ज़्यादा ठंडा होने से वो hibernation मोड में चल जाता है, सेवेंटी परसेंट चांस रहता है वो फिश मर जाता है। इस पॉइंट को रिलेटेड मैं आप लोगों के साथ मेरा एक छोटा सा स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ। ओके, तो लास्ट ईयर क्या हुआ था, मेरा छत पे जो पॉन्ड था एट फीट का, आप लोगों ने देखा होगा, रिसेंटली मैंने उसको पेंट भी किया है। तो उस टाइम मेरा रेड टेल कैटफिश और alligator gar वहाँ पर था। आफ्टर नवंबर फोर्टीन या फिफ्टींथ लास्ट ईयर को उन लोगों ने टोटली फीडिंग बंद कर दिया था ड्यू टू कोल्ड। पानी बहुत ठंडा हो जा रहा था, मेरा दिमाग भी काम नहीं कर रहा था उस टाइम किस तरह से हीट करूँ। तो फिर वो लोग लाइक तीन महीना अप्रॉक्स कुछ नहीं खाया था। फिर वापस जब मार्च में थोड़ा गर्म स्टार्ट हुआ, फिर उन्होंने फीडिंग लेना स्टार्ट कर दिया। फिर मैंने उधर एटीन फीट पे ट्रांसफ़र किया, आप लोगों ने देखा है। तो ये एक तरह से गाइस रिस्की रहता है। फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत सारे फिशेस उस तरह का कंडीशन पर अगर आप रख दोगे तो सेवेंटी टू एटी परसेंट मरने का चांस रहता है। बहुत कम हार्डी फिश रहता है जो बच जाएगा। खैर ये तो था लास्ट ईयर का scene, but this year guys मैं पहले बहुत वीडियो में बोल चुका हूँ, मैं डिफरेंट मेथड यूज़ कर रहा हूँ पॉइंट हिट करने का। एंड आज का डेट है लाइक दिसंबर का नाइनटीन, अभी भी वो लोग आउटसाइड वाला मेरा पॉइंट पे फीडिंग ले रहा है, बहुत ही अच्छे से सारा फिशेस फीडिंग ले रहा है। Another thing I want to conclude, like मुझे लास्ट ईयर है उससे पहले वाला भी ईयर पे बहुत लोग पूछा था कि उस टाइम जस्ट मैं स्टार्टिंग पे लिया था rtc गार ये सब, तो स्टार्टिंग पे लिया, एक महीना भी नहीं हुआ मुझे बोल रहा है इसका केयर वीडियो बनाओ, उसका केयर वीडियो बनाओ। अरे भाई मैं गूगल से झापके नहीं बनाता, बहुत लोग करता है ऐसा। मैं उसको केयर करता हूँ, अच्छे से देखता हूँ, एक दो साल एक्सपेरिमेंट करता हूँ, सीखता हूँ, फिर आप लोग को लास्ट में एक प्रॉपर वीडियो शेयर करता हूँ। आप मेरा देख लो R T C care video, arowana, arapaima, ये सब रियल एक्सपीरियंस वाला वीडियो है।
ओके, सो जब मैं सोच रहा था कि क्या मेथड है fish pond को हीट करने का, मैं गूगल पे पहले सर्च कर रहा था, यूट्यूब में, तो देख रहा था डी आइसर नाम का एक चीज़ होता है। ये स्पेशली एकदम जहाँ पूरा फ्रोज़न हो जाता है पॉन्ड, वहाँ पर यूज़ किया जाता है ये वाला चीज़। फ्लोटिंग heater टाइप का बोल सकते हो। बहुत ही expensive होता है ये सब चीज़ें and I don't think India पे इसको कोई यूज़ करता है कि नहीं, तो मैंने इसको टोटली इग्नोर किया। एक और चीज़ मैं देखा, heat pump टाइप का कुछ मिलता है, वो भी आ, कहीं पर मुझे मिल नहीं रहा था। एक और होता है लाइक solar heater टाइप का कुछ, वो भी मैं गूगल पे देखा था। मतलब दिमाग काम नहीं कर रहा था गाइस, ऐसा ऐसा चीज़ सिचुएशन में फेस करता हूँ ना कभी कभी समझ में नहीं आता है, तो इसको भी मैंने टोटली इग्नोर किया। Then lastly मुझे कुछ प्रॉपर सॉल्यूशन उनका मिला। एंड एक पॉइंट मैं बता देता हूँ, अगर आप दूसरा कंट्री या दूसरा जगह पर है, आपको ये तीनों चीज़ें मिल जाता है तो बहुत ही बेटर है, expensive रहता है थोड़ा। अगर नहीं मिलता तो आप मेरा ये नेक्स्ट जो मैं बताऊँगा उनको यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम लोग का मेन टॉपिक के ऊपर। दो पॉइंट में मैं इसको डिवाइड किया होगा गाइस, कैसे आप लोग पॉन्ड हीट कर सकते हैं। एक चीप मेथड हो गया, ठीक है, उसमें नेचुरल बोल सकते हैं आप, और एक हो गया expensive, उसके अंदर आर्टिफिशियल का आइटम्स है। तो सबसे पहले चीप वाला डिस्कस करते हैं। तो मेरा एक फ्रेंड है अर्नब बनर्जी, बहुत पुराना फ्रेंड है, मॉन्स्टर फिश कीपर है। तो उनके पास एक ten feet by ten feet का और हाइट तीन चार फीट होगा एक पॉन्ड है, सामने ग्लास वाला। एंड उसका पॉन्ड ऐसे जगह पर बना है जहाँ पर सुबह से शाम तक सनलाइट डायरेक्ट आता है ऊपर से। तो मैं आपको वीडियो के थ्रू समझाने का कोशिश करूँगा। उन्होंने ये वीडियो मुझे भेजा है एंड ये वाला मेथड वो तीन साल से फॉलो कर रहा है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, ठीक है। तो आप लोग नोटिस करोगे पॉन्ड का पूरा ऊपर का एरिया उन्होंने एक प्लास्टिक से सील कर दिया पूरा। एक प्लास्टिक टाइप का ट्रांसपेरेंट रहता है, आप कोई भी मेडिकल दुकान पे या बड़े-बड़े शॉपिंग मॉल पे देखे होंगे, ये आपको मिल जाएगा, आप अपने लोकल पे सर्च कीजिएगा। तो यहाँ कैसे पॉन्ड हीट हो रहा है ये मैं आपको समझा रहा हूँ। इसको बोलता है green house effect. ये प्रोसेस को पानी नीचे है, ऊपर सील है एंड ऊपर से सनलाइट घुस रहा है। तो जो सनलाइट घुस रहा है वो प्लास्टिक होके पानी का अंदर जा रहा है एंड नीचे से जब बाउंस हो रहा है वो ऊपर बाहर निकल नहीं पा रहा है, वहाँ पर ट्रैप दबा हुआ रह रहा है गर्मी। तो इसीलिए green house effect अगर आप स्कूल में पढ़े होगे, बहुत ही सिंपल है, ये एक डायग्राम है, आपको समझ में आ जाएगा।
एंड इस तरह का प्रोसेस में बहुत जगह पर यूज़ होता है, बट बहुत लोग को पता नहीं कि इस तरह का मेथड से भी आप अपने पॉन्ड को हीट कर सकते हो। तो आप वीडियो पे देख सकते हैं किस तरह से सनलाइट आ रहा है एंड उन्होंने पॉन्ड को पूरा ढक के रखा है। एंड कुछ बहुत ही बड़े फेसेस है उनके पास, लाइक paroon shark चार साल से ऊपर एज है, नियरली थ्री फीट का साइज़ है उनका। एंड लेफ्ट हैंड साइड में कुछ पाकू से, फिर alligator gar है, arapaima भी है उनके पास। सो गाइस, ये जो नेचुरल सनलाइट मेथड है, green house effect, अगर आपका सनलाइट, जैसे मैं बोला किसी किसी का पॉसिबल नहीं है सनलाइट लाना घर पे, बट वो लोग चीप मेथड में यूज़ करना चाहते हैं, तो उनके लिए मैं सजेस्ट करूँगा आप वो प्लास्टिक से ढक दीजिए। फिर जो सौ दो सौ वाट का जो बल्ब रहता है, हीट बल्ब बोलते हैं, जहाँ पर हम लोग कैरम बोर्ड खेलते बाद यूज़ करते हैं, तो वो वाला बल्ब आप तीन चार लगा दीजिए पॉन्ड के ऊपर। एंड प्रॉब्लम क्या है, वो बल्ब इजीली फट जाता है, बहुत टाइम ख़राब हो जाता है, तो इसीलिए मैं वो वाला मेथड यूज़ नहीं करता। बट वो भी बहुत ही अच्छा है, अगर आपका सनलाइट नहीं आता है घर पे तो आप इस तरह से हीट बल्ब लगा दीजिएगा दो तीन पीस, एंड आपका पॉन्ड इजीली हीट हो जाएगा। ठीक है, ज़्यादा देर तक मत चले क्योंकि वो बहुत टाइम फट जाता है, तो थोड़ा सोच समझ के आप लगाइएगा। बिजली का बिल भी ज़्यादा आता है, इसीलिए मैं इसको चीप तो बोलूँगा नहीं, expensive कैटेगरी में आ जाएगा ये। सो, आप लोग कमेंट कीजिए क्या मैं उनका घर पे एक टूर करूँ, उनका जितना भी मॉन्स्टर फिश है आप लोग को दिखाओ। थिंक इंडिया पे सबसे बड़ा paroon shark करंटली उनके पास है, मुझे जहाँ तक पता है। आप लोग को पता होगा तो आप कमेंट कीजिए। तो ये हो गया गाइस चीप नेचुरल सनलाइट के थ्रू से आप कैसे green house effect बोलते हैं इसको, इजीली आप अपने fish pond को हीट कर सकते हो। ठीक है, तो ये हो गया पहला पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट हमारा है expensive वाला, आर्टिफिशियल मटेरियल्स इसमें यूज़ होता है। देखिए गाइस, पहला वाला जो पॉइंट था वो बहुत ही अच्छा है, बट अगर आपका व्यूइंग विंडो है या सामने ग्लास वाला पॉइंट है तभी लाइक ठीक है, आप अपने फिश को देख पाओगे। बट अगर आपका मेरा जैसा पॉइंट है, व्यूइंग विंडो नहीं है उस पर, टॉप व्यू बस देख सकते हैं, तो अगर आप हमेशा प्लास्टिक ढका हुआ रहेगा तो आप कैसे फिश को देख पाओगे। एंड मैं वीडियोस बनाता हूँ यूट्यूब में, तो मुझे वो वाला लाइक थोड़ा मेरे लिए सूटेबल नहीं था, तो मैं कुछ अलग सोचा अपने पॉइंट को हिट करने के लिए, एंड ये भी बहुत ही सक्सेस है। तो आप लोग देखे होंगे मेरा पास दो मॉन्स्टर फिश का पॉन्ड है, एक 14 फीट का, एक 18 फीट का। तो पहले मैं 14 फीट वाला पे बताता हूँ किस तरह से मैं वो वाला पॉन्ड को एंड रूम को हीट करता हूँ। तो स्टार्टिंग पे आप लोग देख सकते हैं मेरा एक ही विंडो है उस वाला रूम पे, तो विंडो बाहर से भी पूरा बंद है, ठीक है, कोई भी गैप नहीं है। फिर सामने का जो फ्रंट गेट आप लोगों ने देखा है वो भी पूरा सील है, कहीं पर गैप नहीं है, ऊपर हल्का सा गैप है, ठीक है चलेगा। फिर फिश रूम के अंदर भी देखिए, उधर का विंडो भी बंद है, पर्दा लगा हुआ है। एंड पूरा फिश रूम देखिए, कहीं पर लाइक ठंडा हवा घुसने का जगह नहीं है फर्स्ट ऑफ ऑल। एंड ये मेरा इंडोर सेटअप है, बट ये रूम कैसे गर्म हो रहा है? तो सबसे पहले आप लोग नोटिस करोगे मेरा जो पॉन्ड है उस पर 300 वाट का तीन heater लगा हुआ है, ठीक है। पानी भी ज़्यादा नहीं है, मैं एक फीट तक ही पानी रखता हूँ winter पे, समर का टाइम में थोड़ा बढ़ा देता हूँ। तो ये वाला रूम हीट कैसे हो रहा है, देखिए वो जो heater लगा हुआ है वहाँ से जब पानी गर्म हो रहा है, वेपर होके वो पानी ऊपर जा रहा है, ठीक है। 300 वाट का heater मतलब अगर आप उस पर ट्वेंटी एट थर्टी पे चलाओगे तो वो पूरा बॉइलिंग मोड में मतलब आ जाता है, बहुत गर्म होता है। एंड उस पर कवर भी लगा हुआ है सेफ्टी के लिए। तो ये जब पानी गर्म कर रहा है तो ये ऊपर लाइक एवापोरेट हो रहा है, ठीक है। तो ये पूरा रूम पे दबा हुआ है, मतलब गर्म हवा, हॉट एयर दबा हुआ है, ठीक है। मुझे एक्स्ट्रा रूम heater भी मैं अभी तक यूज़ नहीं किया हूँ, फिर भी टेम्परेचर आप लोग देख सकते हैं कितना गर्म है। एंड पॉन्ड का पानी भी आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छा गर्म हो रहा है। ऊपर से इधर लेफ्ट हैंड साइड में मेरा एक और heater चल रहा है रेड वैली पिराना का टैंक पे, इसका भी पानी वेपर होके ऊपर जा रहा है। तो इस तरह से पूरा रूम एकदम गर्म रहता है मेरा। एंड रूम गर्म रहेगा तो पानी तो ठंडा होगा नहीं ना इजीली। अगर ठंडा एयर आता है आपका रूम पे एंड रूम heater भी आप यूज़ नहीं करोगे तब आपका पानी ठंडा होगा। अभी तो दिसंबर का एंड होने वाला है ऑलमोस्ट, तो अभी तक मैं रूम heater यूज़ नहीं किया हूँ। बाद में अगर यूज़ करता हूँ तो मैं आप लोग को ज़रूर बताऊँगा। अभी और दो महीना बाकी है winter. तो ये हो गया गाइस इंडोर पे अगर आपको लाइक पॉन्ड हीट करना है विदाउट यूजिंग that plastic, आप अच्छा व्यू भी देख पाओगे, आप वीडियो भी कर पाओगे, कोई आपका घर पे भी आएगा तो ठीक आपको दिखेगा। एंड एवरी मॉर्निंग मैं क्या करता हूँ, विंडो को एक बार खोल देता हूँ, जो भी लाइक uh, कुछ गैस रहता है, अगर मैं फीडिंग दिया तो उसका भी एक स्मेल रहता है तो वो बाहर निकल जाता है, ठीक है। फिर मैं दोपहर को बंद कर देता हूँ। यहाँ पर कोई भी सनलाइट नहीं आता है गैस, ये वाला रूम पे मेरा कहीं से भी सनलाइट एंटर नहीं होता है, पूरा बंद रूम है। तो ये हो गया मेरा फोर्टीन फीट का। तो अब चलते हैं एटीन फीट पे मैं कैसे हिट कर रहा हूँ वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो इसको मैं अभी तक दो मेथड यूज़ कर चुका हूँ, दोनों ही अच्छा है, बट सेकंड वाला मुझे थोड़ा बेटर लगा है, बट एक डिसएडवांटेज भी है उसका। पहला मेथड है, आप मेरा पॉइंट देखे होंगे, मेरा ऊपर एडवेस्टस दिया हुआ है, तीनों साइड में वाल है और सामने मोटा ग्रिल लगा हुआ है। तो मैं क्या किया हुआ आप लोग देख सकते हैं, सामने का जो पोर्शन है मेरा, मैं उसमें ब्लैक ढलाई का जो प्लास्टिक रहता है वो मैं लगा दिया हूँ, ठीक है, टारपोलिन बोलता है उसको। तो इस तरह से क्या हो रहा है, बाहर से कोई भी ठंडा हवा नहीं घुस रहा है। अंदर मैं क्या कर रहा हूँ आप लोग देख सकते हैं, मैं एक रूम heater यूज़ करता हूँ एंड दो नॉर्मल 300 वाट का heater मैं एक साइड में लगा के रख दिया हूँ। पूरा पानी तो गर्म नहीं होगा बट एक साइड का पूरा गर्म रहता है। मैं रात को सीसीटीवी में देखता हूँ, फिशेस वहाँ पर आके कुछ देर रहता है, फिर एक राउंड मारता है। एंड रूम heater कैसे यूज़ करता हूँ मैं वो भी बता दे रहा हूँ। सुबह मैं यूज़ नहीं करता, रात को सबसे ज़्यादा ठंडा रहता है, तो शाम को लाइक पाँच बजे से छः बजे चलाया, फिर एक घंटा बंद कर दिया। फिर इस तरह से मैं चार पाँच बार रूम heater यूज़ करता हूँ। एंड मैं कोई भी हीट बल्ब यूज़ नहीं कर रहा हूँ, जिस तरह से मैं आप लोग को बताया था green house effect में, बट इसमें मैं नॉर्मल एलईडी जो रहता है नौ वाट का वो यूज़ कर रहा हूँ। बस इसमें रूम heater यूज़ हो रहा है और दो एक्स्ट्रा 300 वाट का heater. तो ये एक मेथड हो गया। सबसे अच्छा है आप पानी पूरा क्लीन देख पाओगे, ठीक है, कोई एल्गे नहीं आएगा। एक और मेथड मैं जो यूज़ करता हूँ, इसमें मैं एडिशनल सनलाइट को ऐड कर रहा हूँ उसके साथ, बाकी सब कुछ सेम रहता है। आप देख सकते हैं मेरा पॉन्ड ऐसा जगह पर बना हुआ है, सुबह से शाम को तीन चार बजे तक सनलाइट इजीली मिलता है। तो इस तरह से देखिए पानी पे रिफ्लेक्ट हो रहा है। एंड सनलाइट का कारण एक डिसएडवांटेज है, पानी थोड़ा हरा हो जाता है, एल्गे आ जाता है, तो ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। Algae is good for the fishes. आप सोचिए जहाँ ये लोग ओरिजिन जहाँ से है, अमेजन, वहाँ पर पानी कैसा रहता है, हम लोग की तरह aquarium का पानी की तरह थोड़ी रहता है, हरा रहता है। एंड इस पर उसका लाइक और कलर अच्छा से खिलता है और बहुत कुछ बेनिफिट है गैस एल्गे का। बट uh, हम लोग को भाई साफ़ पानी देखना है एंड मैं तो वीडियो बनाता हूँ, अगर मैं हरा पानी दिखाऊंगा आप लोग को कुछ फिश दिखेगा ही नहीं। तो ये हो गया मेरा expensive मेथड, ठीक है। ये मैं सबको रेकमेंड नहीं करूँगा, आप पहला वाला भी यूज़ कर सकते हो, बट uh, अगर आप यूट्यूबर है एंड आप फ्रीक्वेंट वीडियो अपलोड करते हो then आप ये वाला मेथड यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बट लास्टली कुछ और पॉइंट्स है एडिशनल, वो भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। बहुत लोग fish pond पे पानी बहुत ज़्यादा रखता है, पाँच फीट छः फीट, तो वो भी winter के लिए बहुत अच्छा है। पानी का डेप्थ अगर ज़्यादा रहेगा तो ऊपर का पानी ठंडा रहेगा बट नीचे का पानी गर्म रहेगा। मैं इसका एक एग्जांपल बता रहा हूँ, अगर आपके घर पे कुआं है, वेल जिसको बोलते हैं हम लोग, तो उस पर आप लोग देखेंगे सुबह का पानी गर्म रहता है, क्योंकि डेप्थ ज़्यादा रहने से पानी का नीचे वाला पोर्शन वो हमेशा गर्म ही रहता है, ऊपर का पोर्शन ठंडा रहता है। सो एंड पे मैं यही बताऊंगा क्या क्या मैंने डिस्कस किया। एक नेचुरल सनलाइट हो गया, फिर उसी का सब कैटेगरी हीट बल्ब हो गया, फिर नेक्स्ट कैटेगरी जो मेरा था रूम पूरा सील करके वाटर वेपर जो हो रहा है heater के थ्रू वो हीट हो गया। फिर एक और मेथड जो room heater plus aquarium heater use करके पॉन्ड को हीट करना। फिर लास्ट में जो मैं अपना दिखाया, सनलाइट भी उसमें ऐड करो, रूम heater भी चलाओ और heater भी लगा दो aquarium heater. तो बहुत टाइप का मेथड मैं आप लोगों के साथ शेयर किया। एंड आप लोग कमेंट कीजिए आप लोग को कौन सा वाला मेथड अच्छा लगा एंड कौन सा वाला आप यूज़ करने वाले हो। I think ये first time youtube में है ही नहीं, आप लोग सर्च मारो मेरा वीडियो देखने के बाद how to heat fish pond, मिलेगा नहीं। मैं इतना अच्छा तरह से एक्सप्लेन किया। चीप एंड ऑलमोस्ट सस्ता ही है, ज़्यादा expensive नहीं है वो solar heater, heat pump, deicer का जैसा, क्योंकि वो गाइस देखिए सबसे पहला चीज़ मैं ये हॉबी को आगे ले जाना चाहता हूँ, ना कि बैकवर्ड, क्योंकि हर चीज़ अगर मैं expensive expensive दिखाऊंगा तो सबको ये मतलब अफोर्ड नहीं कर सकते ये सब चीज़ें। तो मैं हमेशा लाइक सस्ता वाला देसी स्टाइल में जुगाड़ कुछ करने का कोशिश करता हूँ एंड डेफिनेटली वो काम करता है। आप लोग मेरा DIY project playlist check कीजिए, मैं बहुत ही अच्छे अच्छे चीज़ें बनाया हूँ, आगे और भी अच्छा अच्छा चीज़ें बनाऊँगा। तो ये था गाइस आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए with your friends and family and आप लोग कमेंट कीजिए आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा, ठीक है। तो that's all in this video, have a nice day, peace.